हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel Sujit Vlogs. आज दोस्तों मैं आप लोगों के लिए एक नई बड़ी अपडेट लाया हूँ। दोस्तों टीवीएस की तरफ से एक रेट्रो डिज़ाइन का बाइक हमें बहुत जल्दी देखने को मिलेगा, जो कि बेस रहेगी 125 सीसी सेगमेंट में और इसकी प्राइस भी कम रखा जाएगा दोस्तों, जिसे कि हर कोई इस बाइक को परचेस कर पाए। और दोस्तों आज के वीडियो में इस बाइक से रिलेटेड मैं आप लोगों को थोड़ी बहुत अपडेट देने वाला हूँ, जिसमें बाइक में आपको क्या-क्या मिलता है, इसके mileage, price, features, launch date सब कुछ मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखिए, अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं, चलिए। और देखा जाए तो इंडिया में 125 सीसी सेगमेंट में हमें रेट्रो डिज़ाइन का बाइक देखने को नहीं मिलता, ज़्यादातर हायर सीसी के सेगमेंट बाइक देखने को मिलता है। और ऐसे में टीवीएस अगर 125 सीसी सेगमेंट में रेट्रो डिज़ाइन का बाइक लॉन्च करता है तो अच्छी बात है। और दोस्तों इस बाइक में आपको बहुत सारे नए नए अपडेट देखने को मिलेगा, नए चेंजेस देखने को मिलेगा, जैसे कि बाइक में आपको एलईडी हेडलाइट से लेकर एलईडी टेल लाइट देखने को मिलेगा। और इसके साथ में आपको फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल देखने को मिलेगा, जिसमें आपको स्पीडोमीटर, टेकोमीटर, ट्रिप मीटर और ओडोमीटर देखने को मिलेगा। दोस्तों इंजन को लेकर अगर बात करें तो इसमें आपको 124.8 CC single cylinder air cool three valve BS six compliant engine देखने को मिलेगा, जो साढ़े सात हज़ार आर पी एम पर ग्यारह पॉइंट टू एच पी का पावर और सिक्स थाउजेंड आर पी एम पर ग्यारह पॉइंट टू न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करेगी। और दोस्तों कंपनी इस बाइक में आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स का ऑप्शन प्रोवाइड करने वाला है दोस्तों, जिसमें 95 से लेकर 100 किलोमीटर तक की टॉप स्पीड आराम से ये बाइक अचीव कर लेती है। और दोस्तों माइलेज को लेकर अगर बात करें तो दोस्तों इस बाइक में आपको बढ़िया माइलेज देखने को मिलने वाला है, जो कि 67 के एम पी एल की माइलेज देखने को मिलेगा, जो कि कंपनी क्लेम करता है। और ब्रेक की अगर बात करें तो दोस्तों इसमें आपको डिस्क और ड्रम ब्रेक की ऑप्शन, दो ऑप्शन देखने को मिलता है। और एक बात दोस्तों, इस बाइक में आपको एबीएस ऑप्शन नहीं मिलता, क्योंकि दोस्तों ये एक 125 सीसी सेगमेंट का बाइक है। दोस्तों बाइक में आपको वाइट टायर मिलेगा, साथ में आपको न्यू डिज़ाइन बॉडी ग्राफिक्स देखने को मिलेगा। दोस्तों कंफर्ट लेवल की अगर बात करें तो कंपनी इसमें आपको टेलीस्कोप फ्रंट में टेलीस्कोपिक शॉक के साथ रियर में आपको मोनोशॉक प्रोवाइड करता है। इसके अलावा बाइक के launch date से लेके प्राइस की कंपनी 2023 के स्टार्टिंग या मिड में लॉन्च कर सकता है ये इंडिया में। बात करें प्राइस की तो लगभग सेवेंटी थाउजेंड से लेकर एट्टी थाउजेंड में ये बाइक देखने को मिलेगा। दोस्तों अगर मैं अपनी ओपिनियन दूँ तो ये एक 125 सीसी सेगमेंट में एक बढ़िया बेहतर रेट्रो डिज़ाइन का बाइक है।
जो अच्छा फैसिलिटीज़ आप लोगों को प्रोवाइड करता है, अच्छे फीचर्स प्रोवाइड करता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में टीवीएस की तरफ से इस बाइक से रिलेटेड थोड़ी बहुत अपडेट दिया। आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा। दोस्तों अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।